हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुनील और एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये जो स्टेट बैंक यानी कि sbi का जो विड्रॉ फॉर्म है, इस फॉर्म को आप कैसे फिल कर सकते हैं। यदि आपको यह फॉर्म भरने नहीं आता तो आप ये वीडियो पूरा लास्ट तक देखते रहिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको सारा कुछ स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कैसे आप इस फॉर्म को भर सकते हैं और अपने अकाउंट से बैंक के थ्रू पैसे निकाल सकते हैं। तो चलिए आज का यह वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर अकाउंट होल्डर का नाम डालना है, यानी कि जो पासबुक में आपका नाम है उस नाम को यहाँ पर इंटर करना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना नाम इंटर कर लेता हूँ। अब यहाँ पर आपको ब्रांच नाम डालना है, यानी कि जो आपका शाखा है उसका नाम डालना है। तो चलिए मैं यहाँ पर सूरजपुर डाल लेता हूँ, क्योंकि मेरा जो अकाउंट है वो सूरजपुर शाखा में खुला है। तो अब यहाँ पर आपको नीचे में खाता क्रमांक यानी कि अकाउंट नंबर डालना है। आपको यहाँ पर अकाउंट नंबर बारह डब्बा दिख रहा है, लेकिन आपके पास यदि आपका अकाउंट है तो आपका अकाउंट नंबर ग्यारह अंक का होगा। उससे पहले जितने भी डब्बा खाली रहेंगे उसमें आपको जीरो डालना है। तो जीरो डालने के बाद आप अपना अकाउंट नंबर यहाँ पर से इंटर करना स्टार्ट करेंगे। चलिए मैं अपना अकाउंट नंबर डाल लेता हूँ। यहाँ पर मैं प्राइवेसी के कारण इसको क्रॉस कर देता हूँ और बाकी लास्ट के एक अंक डाल देता हूँ। अब मेरा ये जो अकाउंट नंबर है वो फिल हो चुका है। अब यहाँ पर आपको जो पैसे निकालना है जो रुपए में, वो आपको यहाँ पर इंटर करना है। आपको कितना रुपए निकालना है, तो चलिए मैं यहाँ पर पाँच हज़ार इंटर कर लेता हूँ, क्योंकि मुझे पाँच हज़ार रुपये निकालना है। आप यहाँ पर अपना अमाउंट इंटर करेंगे hindi में। इतना करने के बाद आपको यहाँ पर यदि आप इंग्लिश में फिल करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर इंग्लिश में डालेंगे फाइव थाउजेंड। और इसके बाद यहाँ पर आपको नंबर्स में लिख देना है कि आपको कितना निकालना है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ पाँच हज़ार, ठीक। और यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर इंटर करना है। आपको यहाँ पर वो मोबाइल नंबर इंटर करना है जो आपके अकाउंट में लिंक है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर इंटर कर लेता हूँ। अब मैं यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर इंटर कर लिया हूँ। आप यहाँ पर क्रॉस नहीं करेंगे, आपका जो एक्चुअल मोबाइल नंबर है आपको वही डालना है। यहाँ पर मैं प्राइवेसी के कारण थोड़ा सा क्रॉस कर दिया हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर आप जो आपका अकाउंट है, यदि आप खाता धारक हैं स्वयं तो आप यहाँ पर साइन करेंगे। यदि किसी और का फॉर्म भर रहे हैं तो आप उनका साइन करेंगे जिसका पासबुक से पैसा निकालना चाहते हैं। तो आप यहाँ पर यदि आपका अकाउंट है तो आप यहाँ पर अपना साइन करेंगे।
ठीक, साइन कर लेने के बाद आपको इससे इस फॉर्म को अब ज़्यादा कुछ नहीं करना है, नीचे का काम आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर हस्ताक्षर वगैरह कुछ नहीं करना है, क्योंकि ये ऑफिशियल वर्क के लिए है, कार्यालय के लिए उपयोग हेतु है ना, तो इसको बैंक वाले करेंगे जो भी करना रहेगा यहाँ पर हस्ताक्षर। तो अब यहाँ पर आपको यहाँ पर नोट करके यहाँ पर दिया जाता है निर्देश, आप इसे जरूर पढ़ लीजिए। यहाँ पर लिखा है यह फॉर्म चेक नहीं है, इसी फॉर्म के साथ पासबुक प्रस्तुत नहीं किए जाने पर भुगतान के लिए इनकार कर दिया जाएगा। यह भुगतान केवल मूल शाखा में ही किया जाएगा। मतलब यदि आप ये फॉर्म फिल कर लेते हैं, इसके बाद आप इसे जब बैंक में देने जाएंगे तो इसके साथ साथ आपको अपना पासबुक भी देना होगा। यदि आप पासबुक नहीं देंगे तो वो आपको बैंक वाले पैसा नहीं निकाल के देंगे। इसके साथ आपको अपना पासबुक भी जमा करना होगा, तभी आप अपने बैंक से पैसा निकाल सकते हैं। उम्मीद है कि आपको यह छोटा सा वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके लेटेस्ट वीडियो से अपडेट रहने के लिए नोटिफिकेशन आइकन को जरूर दबाइए। वीडियो पूरा अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर से मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए Jai Hind, Jai Bharat.